यह फर्मा ऐसा रख लेते हैं विल्कुल सेंटर पर आगा आपको कहीं भी फर्मा लेने जाने की जरुवत नहीं पड़ेगी आप घर पर बना सकते हो ठीक है फ्रेंज अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएं प्लीस में चैनल को सब्क्राइब किजिएगा और वीडियो को लाइक किजिएगा वीडियो को एंड तक जिरू देखना तभी आपको समझ माएगा आज मैं आपको बताएंगे इस वेक के फर्मा कैसे बनाते हैं वह अभी तक आपने में चैनल को सब्क्राइब नहीं किया प्लीस में चैनल को सब्क्राइब किजिएगा जो अपना यहां से फर्मा बोलते हैं फर्मा कैसे निकालते हैं जिस भाई को फर्मा निकालना नहीं आता तो यह वीडियो जरूर देखिएगा एंड तक मैं आपको आपको आसान तरीका बिल्कुल समझाएंगे यह फर्मा कैसे निकालते हैं ठीक है फने में से देखिएगा यह मैंने पहले से फर्मा बना के रखा है आपको समझाएंगे यह फर्मा कैसे बनाते हैं ठीक है पहले अपने को क्या ज़रूरत प्टेगी जो अपना यह इसको नापत यह कटने बाई कितने का है यह आपको Ponoucket काट के रखने का ध्यान से देखिएगा मेरे पूरा प्रियास होता है आपको सम्झाने का कि अभी तक आपको यूटूब चैनल पर किसी नहीं समझाया होगा बैक के फर्मा कैसे निकालते हैं मैं आपको पूरा प्रियास करते हैं समझाने का देखे फ्रिंस से बीच का पोकेट आपने नाप के रख लिया जिससे अपना कट के आता है कटिंग तो पहले क्या करने का पहले इस पोकेट को ऐसा मोल लीजिएगा यहां पर रॉंड लगाते हैं ठीक है अगर आपके घर पर ऐसा प्लेट हो तो ठीक है फ्रिंस ऐसा रखने के सभाट तो पहले काकिएगा जो इसपोकेट काँ ठीक हो कि इसका रॉंड लगा लीजिए गा 不錯 लागानी के बाद जैसे मैंने पहले से ललगा के रख़एगे इसा रॉंड लगाने के बाद आप अपने को जरूरत पड़ेगी फरमा कैसे बनाते ठीक है आप क्या कीजिएग prais एक कितने लंबा है तो ये नाप लीजियेगा ठीक है इसकी तेरा इंच चावड़ाई है और सवा कि अप्राइण लंबा है ठीक है फ्रेंज हो। होत कि फिर अधा वन लेते हैं है फम इस को ऐसा बीच गहां लेटे है यह बाद यह मारका पिंद से चिन लगा लिया आप क्या करते हैं इसको ऐसा रख लेते हैं यहाँ पर इस पाट को ऐसा रख लेते हैं इस पोकिट की चौड़ाएं तेरा इंच और लंबाएं सवा सतरा इंच ठीक है और इस पाट की जिसमें अपना फर्मा निकालते हैं इसके साड़े 15 इंच चौड़ाएं फ्रेंस और 20 इंच लंबाएं ठीक है यहाँ आपना कितना मार्जिन है ठीक है ध्यां रखने का जोपना यहां से निकलाओ यहां ठीक है यहां ठीक है तो अपना यहां पर एसा रख लेते हैं एसा सेंटर पर सेंटर रखने के बाद अपने प्रेंटिन के जरूवत पड़ेगी मार्चा पेंट से ऐसा चिन लगा लेदे इंच अब अगर आपको यह वीडियो समझ में आ रहा तो प्लीस मैरे वीडियो में कमेंट किजेगा तो मैं आपको सम्झाने का पूरा प्रियास करेंगे कि कि आप कौन सा भी फर्मा वाला बेक कटिंग आए तो आप ऐसे भी फर्मा बना सकते हो ठीक है अब मैं क्या करते हैं इस इसा निकाल लेते हैं पोकेट को ठीक है यह अपना जो बीच का फोकोट यह निकला आया ठीक है तो अपना पैटन के काम में आजागा पैटन समझाता हूं आप पैटन कैसे बनाते हैं ठीक है यह बात का धियान रखने का इसको यहां पर ऐसा रख लिया ठीक है अब जो अपना यह गला निकला इसको अपना फरमा बनाते है आप फरमा कैसे बन गया यह आपको ध्यान रखना ठीक है इस पोकेट के इसाब से अपना रॉंड निकाल लिया आप क्या करते है इसको ऐसा मॉड लेते ठीक है यहां से दो मैंने पहले से फरमा बनांके रखा ऐसा मैंने भी बाई बनाया आप भी बना सकते हो ठीक है वीडियो शेयर कीजिएगा आप बनाते आप उनको नहीं आता तो आप उनके पस सेब कीजिएगा तो उनको भी बनाने में आसान रहेगा भाई ठीक है ऐसा रखने के बाद आप क्या करते है अपना इसको सेंपल को नाप लेते हैं कितनी इसकी लंबा यूटिक है द्यान से देखिए गाइगा कि इसकी लंबा यह साड़े 16 इंच ठीक है रोंड के सबसे शाड़े 16 इंच कि शाड़े 16 तो अपना क्या आदा इंच फालतू रखते हैं क्योंकि मार्जन में चला जाएगा ठीक है हमेशा ज्यादा रखने का फर्में यह सिलाई में चला जाएगा ठीक है इसको 17 इंच कर लेते हैं अब देखिए अपना यह फर्मा बन गया यहां पर अपना इसको बोलते हैं फर्मा वाली कटिंग ठीक है फ्रेंस ऐसे मैंने यह भी फर्मा बनाया है आप बना सकते हो और फिर भी आपको समझ में नहीं आ रहा तो मेरे वीडियो में कमेंट कीजिएगा मैं आपको समझाने का पूरा प्रियास करेंगे अब देखिए अपना यह फर्मा ऐसा रख लेते हैं विल्कुल सेंटर पर आगा आपको कहीं भी फर्मा लेने जाने की जरूरत नहीं प्रियास करेंगे तो मेरे वीडियो में कमेंट कीजिएगा मैं आपको समझाने का प्रियास करेंगे और आपको किसी भी बैक के फर्मा बनाने की दिक्कत आ रहे हैं तो मेरे वीडियो में कमेंट कीजिएगा मैं आपको समझाने का पूरा प्रियास करेंगे और अभी तक आपने में चैनल को सब्क्राइब नहीं किया तो प्लीज में चैनल को सब्क्राइब किजिएगा और ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर बनिये रहिए ठीक है आप देखिए मैंने पहले पोकेट काट के रखा ठीक है अब यहां पर अपना सिलाय लग जाएगा और यहां पर एक गोड़र आ जाएगा ठीक है आया समझ में तो मेरी वीडियो में कमेंट कीजिए गा ठीक है देखिए फ्रेंज मैंने आपको फर्मा बनाना सिखा दिया ठीक है अब मैं आपको बताता हूँ फर्मा फली मैं से कैसे निकलते हैं यह भी आपको प्रक्राइब जरूर कीजिए गा तभी ध्यान से देखिएगा मैं कैसे आपको समझा रहा हूँ वैसे आप फर्मी में ऐसे रखने का तो यह आपको समझ माहेगा वैसे नहीं आपके इसे रखने के बाद यह मार्का पिंच से इसा चेंड लगा लेते हैं ठीक है कौन सा भी भी बैग आए फर्मा वाला तो आप ऐसे फर्मा बना सकते हो अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अपना एक निकला आए ठीक है यहाँ पर ऐसा रखके दूसरा भी निकाल लेते हैं कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ को कि अधिक प्रेंस ऐसे फर्मा रखने के बाद ऐसा मार्का पिंच से चिन लगाने के बाद अपने मसीन से कटेक कर रहे हैं